नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
बता दें, राज्य का सबसे बड़ा अस्पताल रिम्स हमेशा ही चर्चा का विषय बना रहता है, कभी अपने बेहतर उपलब्धियों के लिए तो कभी लापरवाही की सीमा को पार करने के लिए। लेकिन इस बार रिम्स अपने निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद के इस्तीफे की खबर को लेकर चर्चा में बना हुआ है। नए निदेशक को लेकर कयास लगाने शुरू हो चुके हैं। इसके लिए कई डॉक्टरों के नाम भी आगे चल रहे हैं। Jharkhand में पुलिस और नक्सलियों की मुठभेड़ में मारा गया तीन लाख का इनामी राजेश उरांव। Jharkhand के गुमला में एक खूंखार नक्सली मारा गया है। आंजन इलाके में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ में तीन लाख के इनामी नक्सली राजेश उरांव के मारे जाने की सूचना है। हालाँकि अभी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है कि इस मुठभेड़ में दोनों ओर से करीब सौ राउंड गोली चली है। पुलिस और नक्सलियों के बीच हुए मुठभेड़ में भाकपा माओवादी संगठन के तीन लाख का नक्सली राजेश उरांव मारा गया। मुठभेड़ गुरुवार को सदर थाना क्षेत्र के अंजन धाम जाने वाले रास्ते क्षेत्र में हुई। राजेश के ऊपर Jharkhand पुलिस ने दो लाख और एनआईए ने एक लाख का इनाम घोषित कर रखा था। राजेश उरांव मूल रूप से घाघरा थाना के हुटार गाँव रहने वाला था। Jharkhand की चुट्टूपालू घाटी में भीषण हादसा। रामगढ़ के ब्लैक स्पॉट के रूप में चिन्हित चुट्टूपालू घाटी में फिर एक बार बड़ा हादसा हुआ है। यहाँ पर ट्रेलर ने अपने आगे चल रहे पाँच वाहनों को टक्कर मारते हुए सड़क पर पलट गया। ट्रेलर के पलटने से एनएच तैंतीस पूरी तरह से तीन घंटे तक जाम हो गया। पलटने से पहले ट्रेलर ने पाँच वाहनों को मारी टक्कर। अनियंत्रित सरिया लदे ट्रेलर ने पलटने से पहले पाँच गाड़ियों को टक्कर मारी है। सबसे पहले सरिया लदे अनियंत्रित ट्रेलर ने मिनी टर्बो ट्रक को पहले टक्कर मारी, उसके बाद कार को टक्कर मारी और फिर एक एक कर बुलेट ट्रेलर और फिर बाइक को टक्कर मारकर सड़क के बीचों बीच पलट गई। लव जिहादियों को कौन देता है संरक्षण, राजधर्म निभाए मुख्यमंत्री। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand में लव जिहादियों की हिम्मत काफ़ी बढ़ गई है। सजा काट के आने के बाद भी न प्रशासन का डर है न फिर से पकड़े जाने का। ट्वीट करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि 14 जनवरी को अरमान खान ने लव जिहाद में रामगढ़ की ममता की निर्ममता से हत्या कर दी। ममता की हत्या के बाद अरमान का भाई अर्जू खान ममता की बहन को जान से मारने की धमकी देने लगा। अब मामले में काफ़ी दबाव के बाद आरजू की गिरफ्तारी हुई है। अब वहीं आरजू जेल से निकलकर फिर से एक लड़की पर जबरन दोस्ती करने का दबाव बनाते हुए बुधवार की रात आठ अपराधियों के साथ जबरन उसके घर घुसा और उसे जान से मारने की कोशिश की है। आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं का 238 करोड़ बकाया। सरकारी योजनाओं का लाभ जन जन तक पहुँचाने में अहम भूमिका निभाने वाली आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं को विगत छह माह से नियमित रूप से वेतनमान नहीं मिल रहा है। इनके मानदेय की लगभग 238 करोड़ रुपए से भी अधिक की राशि केंद्र और राज्य सरकारों पर बकाया है।
बता दें कि आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं के मानदेय का एक हिस्सा राज्य सरकार जबकि दूसरा हिस्सा केंद्र सरकार की ओर से दिया जाता है। राज्य सरकार ने जहां तीन माह का राज्य अंश नहीं दिया है, वहीं केंद्र सरकार ने छह माह से केंद्र अंश नहीं दिया है। इसके चलते राज्य सरकार पर सेविकाओं का संतावन पॉइंट छः करोड़ और सहायिकाओं का पैंतीस पॉइंट एक तीन करोड़ रुपए बकाया है। वहीं केंद्र पर सेविकाओं का एक सौ तीन पॉइंट छः आठ और सहायिकाओं का इकतालीस पॉइंट चार सात करोड़ रुपए बकाया है। यह पूरी राशि दो सौ अड़तीस करोड़ रुपए से भी अधिक बनती है। लव जिहाद मामला, हिंदू संगठनों और महिलाओं ने किया प्रदर्शन। दिल्ली में साक्षी की बेरहमी से हत्या और मॉडल से लव जिहाद मामले को लेकर हिंदू संगठनों और महिलाओं ने आज गुरुवार को प्लाजा सिनेमा के सामने प्रदर्शन किया। हिंदूवादी नेता भैरव सिंह के नेतृत्व में प्रदर्शन कर दोनों मामलों में आरोपी को जल्द से जल्द फांसी देने की मांग की है। भैरव सिंह ने सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों से आई महिलाओं का स्वागत पुष्प वर्षा कर किया। फिर महिलाओं को फ्री में द केरला फाइल्स दिखाई गई। इससे पहले भी भैरव सिंह ने हिंदू महिलाओं को जागरूक करने के लिए पूरे सिनेमा हॉल को बुक करके फिल्म दिखाई थी। सड़ रही है वर्ष 2016 में पाँच लाख बच्चों को देने के लिए खरीदे गई टी शर्ट। Jharkhand के स्थापना दिवस पर वर्ष 2016 में स्कूली बच्चों के देने के लिए खरीदी गई टी शर्ट व ट्रॉफी का शत प्रतिशत वितरण नहीं किया गया। पिछली सरकार ने स्थापना दिवस पर प्रभात फेरी में शामिल बच्चों को टी शर्ट देने का निर्णय लिया था। बता दें, जिला स्कूल Ranchi के छात्रावास के एक कमरे में रखी गई हजारों टी शर्ट सड़ रही है। वहीं बड़ी मात्रा में ट्रॉफी रखे रखे पिघल गई। बोरों में भरकर टी शर्ट रखी गई है। सरकारी स्कूलों के बच्चे के बीच वितरण के लिए पाँच लाख टी शर्ट खरीदी गई थी। इस खरीद में वित्तीय गड़बड़ी के भी आरोप लगे हैं, जिसकी जांच एसीबी कर रही है। गड़बड़ी की जांच तो हो ही रही है, साथ ही इसे खरीद कर बांटा भी नहीं गया। जिला स्कूल Ranchi के अलग अलग कमरों में टी शर्ट रखी गई थी, जिनमें से हजारों टी शर्ट को चूहे ने काट डाला है और हजारों रखे रखे बर्बाद हो चुके हैं। अब सिपाही सीधे नहीं बन सकेंगे दरोगा। राज्य सरकार ने Jharkhand पुलिस सीमित विभागीय प्रतियोगिता परीक्षा 2016 को समाप्त कर दिया है। यह फैसला बुधवार को कैबिनेट की बैठक में लिया गया। इस नियमावली के तहत सीमित विभागीय प्रतियोगिता परीक्षा पास कर कोई सिपाही सीधे दरोगा के पद पर प्रोन्नति हो जाता था। इस निर्णय से 1250 जमादार से दरोगा तथा उतनी ही संख्या में सिपाही से जमादार में प्रोन्नति होंगे। मालूम हो कि पिछले छः सात साल से Jharkhand पुलिस एसोसिएशन इस नियम को समाप्त करने के लिए प्रयासरत था। कैबिनेट के फैसले के बाद Jharkhand पुलिस एसोसिएशन के अध्यक्ष योगेंद्र सिंह ने मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद के सदस्यों, मुख्य सचिव, गृह सचिव, डीजीपी को धन्यवाद देते हुए आभार व्यक्त किया है। एसोसिएशन का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को मुख्यमंत्री से मिलकर आभार व्यक्त करेगा।
Jharkhand में महंगाई का करंट। Jharkhand में बिजली दर में बढ़ोतरी पर फैसला ले लिया गया है। राज्य विद्युत नियामक आयोग इसकी घोषणा कर दी है। गौरतलब है कि Jharkhand बिजली वितरण निगम ने इस संबंध में आयोग को टैरिफ पिटीशन सौंपा था। इसमें घाटे को दर्शाते हुए दर बढ़ाने की अनुमति का आग्रह किया गया था। अब बिजली वितरण निगम ने यह भी उल्लेख किया है कि बीते तीन साल से दर में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है, जिससे घाटा बढ़ रहा है। कोरोना संक्रमण काल में बिजली दर में बढ़ोतरी से मना कर दिया था। पिछले वर्ष आयोग में अधिकारियों का कोरम नहीं रहने के कारण ट्रैफिक पर निर्णय नहीं हो पाया था। अब घरेलू बिजली में पाँच पैसे प्रति यूनिट की बढ़ोतरी, वहीं तीन साल के बाद बढ़ा आंशिक बिजली दर। वाणिज्य बिजली दर में पंद्रह पैसे प्रति यूनिट दर बढ़ा है। हालांकि घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को सौ यूनिट प्रति माह खपत पर सब्सिडी जारी रहेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.